हरे गृष्णा सबसे पहले पतितपावन परमकरुनामय परमाराध्यतम गुरुपाद पद्म नित्तलिला प्रविष्ट ओम विश्णुपाद परमहंस श्री सिल भक्ति बलब तीर्थ गुस्वामी श्री गुरु महाराज के श्री चरन कमल में अनंत कोटी सास्टांग परमाराध्यतम करते हुए उनकी अहितों की गृपा प्रार्थना करता हूं अब कर दो प्राय सह कि प्रयभक्तों के मुख से इसे सब्सक्राइब करने को मिलता है कि कौन सा जिसे भगवान को प्रार्थना करते है एप प्रवु आप तो पतितपावन हो आप तो पतितों का उद्धार करने वाले हो आप तो पतितों का अत्राण करने वाले हो आप तो पतितों का बंदू हो सब लोग इस प्रकार से भगवान को प्रार्थना करते है बास्तव में वो पतित कोन है जिस पतित के साथ भगवान का इतना सारे नाम जुड़ा हुआ है या उस प्रकार के पतित कैसे बना जाता है शिला रुपग स्वमिपाद बताते हैं कि पतित कैसे हुआ जाता है कहते हैं कि शर्व पाधी बिनिर्व मुक्तम बलते हैं जो समस्प्रकार के उपाधियों से बिनिर्व मुक्त है अर्थाद चाहें वो देह सम्मंदी उपाधी हो या देहिक सम्मंदी अभिमान हो उसको परित्या किये बिना कोई भी पतित नहीं बन सकता है और उसमें क्या-क्या भी मान होता है जिसको त्याग करना पड़ता है उसको कुंति दिवी जी बताते है कि जन्मेश्वर्जय सुर्त श्रिभी रेध मान मदह पुमान बलते हैं कौन-कौन सा अभिमान है वहां बलते हैं जन्म यह भिमान नहीं रहना चाहिए कि मैं उच्यकुल में जन्म हुआ हूं अईश्वर्जय मेरे पास इतनी सारी अईश्वर्जय है धन संपत्ति है यह बलते हैं मैं बहुत बड़ा बिद्वान हूं मैं सास्त्री हूं मैं बैदानती हूं यह भिमान और बलते हैं मैं बहुत सुन्दर हूं दखने में मैं सबसे अच्छा हूं सुन्दर हूं गोरा हूं इस परकार का भिमान और बलते देह और देही कादी जो अभिमान है मैं डाक्टर हूँ, मैं इंजनियर हूँ, मैं साइन्टिस्ट हूँ, मैं अमुक हूँ, मैं दिमक हूँ बलते यह समस्थ प्रकार के अभिमान को जब तक त्याक नहीं किया जाता है तब तक कोई पतित नहीं बन सकता है इसलिए तो सिमन महाप्रोभुजी समस्त जीबों के स्वरूप को बताते हैं क्यों सा कि नाहम विप्रो नच नरपती वैश्योन सुद्र नाहम बरनी नच ग्रिहपती बनस्त यतिर्वा किन्तु प्रद्योन निखिल परमानंद पुरना मृतावधे गोपी भत्त्री हुपदकमलयो दास अनुदास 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 हूँ देखो समस्त प्रकार के उपाधि से बिनिर्मुक्त कर्द्यासिमन महाप्रभुज नहीं कि ना में ब्राम्हनु ना में क्सित्रिया हूँ ना में वैश्या हूँ ना में सिद्र हूँ ना में ब्रमचारी हूँ ना में घ्रियस्त हूँ ना में ब्रबानप्रस्त हूँ ना में सन्यासि हूँ ना में राजा हूँ ना में प्रजा हूँ बलते हैं वही गोपियों के भरन पुसर करने वाले जो सियाम‌सुंदर है उनके दासों के दासों के दासों के दासों के दासों में ऐसी अवस्ता में पतीत हुआ जाता है और बलते हैं जब तक इस प्रकार के पतित नहीं बन पाते हो या पतित की अवस्तग प्राब्द नहीं कर पाते हो तब तक उस पतित पावन का संधान पाना अत्यांत दुसकर है सिल्व नरुतम दस्ठाकुर जी एक जगा में बताते हैं कि यह भगवान आपके नाम तो पतित पावन है और पतित पावन के नाम से आप अपने नाम का महिमा धिन्डुरा पिटवा रहे हो जगत में बिगोशित कर रहे हो जैसे कि पतित पावन नाम घुसना तुमार स्याम आपने तो ये गोशना किया है संसार में कि मेरा नाम ही पतितों को पावन करने वाला है पतित पावन है तो मैं तो नितांत पतित हूँ और सायद मेरे से बड़ा पतित इस त्रिभुवन में और कोई भी नहीं होगा अगर अगर आप मेरे जैसे पतित का उपिक्ष्या करोगे तो तुम्हें पिर उस पतित अपावन नाम में तुम्हारे कलंक आ जाएगा क्यों? क्योंकि देखिए मेरे जैसा पतित अधम तुमको इस सारा संसार में खोजने पर भी नहीं मिलेगा अच्छा चलो भगवान कहते है कोई बात नहीं अगर तुमको उपिक्ष्या करने से मेरे पतित अपावन नाम को कलंक लगेगा तो लगने दो इसे तुम्हें क्या प्रब्लम है? तो कहते है ठाकुरुमा से देखो उपेखी ले नहीं मोर गती अगर तुमने इस प्रकार से तुम्हारे सामने देखते हुए कि मैं असमर्त हूं और शनागत हूं और पतित भी हूं और दीन भी हूं अधम भी हूं इस सब जानते सुनते हुए भी अगर तुम मेरे उपिक्षा करोगे तो मुझे कोई प्रब्लम नहीं है प्रब्लम तो यह है कि मेरा और दुसरा कोई गती है यह नहीं आपके सिवा आपके आश्रज को छोड़ करके मेरा और कहीं आश्रज लेने का कोई ताक ही नहीं है क्योंकि देखो हे नाथ हे कृष्णम तुम ही नहीं तो ये गोशना किया है कि नानमा मकारी बहुदा निजसर वसकती स्तत्रार पितन यमिता स्मरने मकाल कि तुम्हारे ये जो क्रिष्णा गोविंद इत्यादी जो नाम है ये नाम तो पतितपावन है और ये इस समझ संसार में बिखोसीद है और मैं अधम पतिद हूँ तुम्हारे उसी पतितपावन नाम का मैं आश्रण लिये हुए हूँ और तुम तो अनन्य गती हो और अनन्य गती होने के नाते तुम मेरी उपेक्ष्या नहीं कर सकते हो बास्तप में दखा जाए तो भगवान से क्रिश्नम चलो मान लेते हैं कि उसका उपेक्ष्या कर भी देते हैं लेकिन भगवान ने जो संकल्ब लेके रखा है मैं मेरे नाम में समझ प्रकार के सकती को और पन करके रखा हूँ और जो भी मेरे नाम के सरण में आता है उसका मैं तरान करता हूँ चलो प्रवो आप स्वयम और आपके नाम में किस बर कर भेत नहीं है मैं मानता हूँ फिर भी अगर आप मुझे उपेक्ष्या करते हो तो आपके नाम का जो गून है आपसे भी अधीग है आपके नाम में जो गून है जो सकती है आपसे भी सरवाधिक उसका विव्यक्ति होती है इसलिए आपके नाम तो मुझे उपेक्ष्या ने कर सकती है देखिए जैसे अजामिल कितना बड़ा पापी था पतित का तो कोई वहां प्रसन नहीं उड़ता है लगिन कितना बड़ा पापी था उसने अपने पुत्र का नाम नारण का उच्चारून किया जैसे ही नारण का नाम उच्चारून किया बलते हैं वही अजामिल के पास में विश्न दुतो का अगमन होता है और वहां पर इस जम दुतों का भी वहां क्लास लग जाता है और यमदुतों के कवल से अजामिल की भी रख्षा भी होता है और यथा समय में अजामिल को बैकूंट भी ले आना होता है यह सारी प्रसंक स्मथ भागवद में बहु सुंदर रुप से बंदन है तो वहां पर विश्णु दूतों ने यम्दूतों को बताते हैं क्या कि स्तेनह सुराप मित्रद्रिक ब्रमहा गुरुतल पगहा स्त्रिराज पित्र गोहन्ता एच पात की नोपरे केहते हैं वहाँ पर विश्णु दूतों ने कि जो चोर है स्वन्नस्तेई मध्यपान करने वाला है मित्रद्रोही है ब्रमगाती है गुर्पत्न गामी है और उस्त्री राजा और पीता और गायका भी जो हत्या करने वाला हत्यारा है और जितने भी बड़ा बड़ा पाब है उन सारी बड़े बड़े पातकों के जो महापातकी है या आतिपातकी है बलते विश्वी पातक पातक पाप का अधिकारी भी भगवान विश्णु का नाम किर्टन करता है तो उस समस्थ प्रकार के पापों से मुक्त हो जाता है या नाम किर्टन रुपी जो उपाय है उस पापों से पापों का प्राश्चित करने के लिए तो साथ भगवान के नाम को छोड़ करके इससे सरिष्ट और परम पवित्र प्राश्चित और क्या हो सकता है क्यूंकि जो भगवान के नाम का उचारण करते है वह उचारण करने बाला व्यक्ति भगवान की उसमें आत्मिय बुद्धी हो जाती है ऐसा इसलिए विश्य शुरुप से घर में भी देखने को मिलता है कि जो घर का नाम होता है घर का नाम लेकर के जब कोई घर का सद्य से बुलाता है तो उसके बुलाने में आत्मियता रहती है उसमें अपनापन रहता है उसमें प्यार रहता है उसी परकार भगवान के विए जो नाम है कृष्ण गविंद हरे मुरारी जो ये नामों का उचारुन करता है बलते उस उचारुन करने बाले के प्रती भगवान की आत्मियों बुद्धी हो जाती है बलने का मतलब भी है बलते चलो अन्य अन्य प्रास्चितों से पाप नश्ड भी हो जाता है लेकिन पापी का हिर्दया उतना सोधित नहीं होता है जैसे बलती है गंगाजी में सनान करने से समस्ट पाप नश्ड हो जाता है ठीक है ना ठीक है सास्तरों की बाग क्यों है संतों की उक्ति है ठीक है ये लेकिन पाप करने का जो प्रबृत्ति है उसे प्रबृत्ति उसके हिर्दय में रहे जाता है परिपुन रूप से उस पापी का हिर्दया उतना सोधित नहीं हो पाता जिसके कारण उसके चित्त में भगवन स्मुति या भगवान के नाम के उच्चारन भगवत नाम किर्टन करने का कोई भी स्मुति नहीं जागरीद होती है बरहम अगर अन्यके सिव प्राश्चित से उसका पाप खतम भी हो जाता है तो अभिमान आ जाता है कि मैं निशपाब हो गया हूँ मैं निशपाब हूँ इस परकार का वीमान भी यहां उदीद होता है लेकिन एक सोचने बाली बात है भगवान के नाम किर्टन रुपी जो प्राश्चित है इसका महिमात तो अनंत-अनंत है ही लेकिन कहते है कि ये भगवान के नाम के अभास मात्र से ही, बलते अनंत महापात उस प्रकार से पजोलिद हो जाते है, जल के राग हो जाते है, जैसे कोई अगनी में रूई का धेर सारे रूई डाल दे तो तत्खना भसमद हो जाता है, कोई समय भी ने लगता, बलते हैं उसी प्रकार, भगवान के नाम के अभास मात्र से ही, बलते हैं अनंत जन्म का जो महापातक उसके हिर्दय में एकत्री द्वा है, उतत्खनत भसमद हो जाता है, और के बल पाप भसमद नहीं होता है, बलते हैं उस पाप बासना से कारण, उसके चित्ता जो मलिन हुआ है, वो भी परिसदिद हो जाता है, कारण यह है कि भगवान के नाम के आभास से ना मुच्चारण करने बाले के हिर्दय में भगवान विष्णु का अनुसंधान अगर नहीं भी होता है, लेकिन मैं भगवान का नाम ले रहा हूं, इस प्रकार का उसके अंदर के इस प्रकार का मनोब्रती भी नहीं है, जैसे कि अजामील उसका कोई उद्दिश्य नहीं था कि भगवान को बुलाने का उसके पुत्र का नाम था नारायन इसलिए उसने पुत्र को नारायन कह करके पुका रहा था लेकिन उसका फल क्या हुआ था आप ने देखा तो अन्य संकित जो नमभास होता है उसी से भी भगवान को उसकी स्मरन होती है जो उनके नाम का उच्चारन इस प्रकार अभास मात्र से भी करता है या अन्य किसी बस्तो या व्यक्ति को संकित करके भी भगवान का नाम का उच्चारन करता है और भगवान के समरण में तो आती है यहां तक मान लेते हैं कि यह मेरा दास है और मेरे दास होने के कारण यह मेरे द्वारा ही रख्यांलिया है इस परकार का मत भगवान के हिर्दय में भी जागरीद होती है इसलिए भगवान के नाम में जो पतित पावनता गून या सकती है वो और कहीं भी नहीं मिल सकता कहीं भी संभव ही नहीं हो सकता अच्छा चलो मान लेते हैं कि भगवान कहे रहे है नाम का ये जो गून है पतित पावनता अधि गून ये तो जो निर्पराध होके भगवान का नाम में लेते हैं उनके प्रति प्रकासिद होता है अपराधी के लिए उते नहीं होता है अपराधी के प्रति तो नाम उतना प्रसनता नहीं रहती तो इसके उत्तर में वहां नरुतम दाश्टा कुर्मासा कहते है क्या कि जदी होई अपराधी तथापी हो तुमिगती सत्य सत्य जेनो सतिरपती देखो वहाँ पर भगवान प्रेम के मुर्थी है और प्रेम के मुर्दी भगवान भी है और भक्त भी है लेकिन वहाँ इतना दिनता है नुरुतम दस ठाकुर के हिरिदया में यह तो दिनता ही तो है क्या वह अपराधी है क्या वह उतना अपराधी से जुखत है ऐसी बात नहीं है लेकिन ठाकुर महासां वहाँ पर अपने आपको अपराधी समझ करके इसलिए बोल रहे है क्या बोल रहे है कि है प्रभू देखो यदि आप कहते हो कि मैं अपराधी हूँ अगर मैं अपराधी हूँ तो भी तुम ही मेरे एक मात्रगती हो अगर तुम मेरे अपराध को खिमा नहीं करोगे तो मेरा तुम्हारे सिवा और दुसरा कोई उपाय नहीं है किस प्रकार जईसे है उस पति ब्रता स्त्री जिसका एक मतल गति उसका पती ही है तो इस प्रकार के जो सतिरहमनी सती पति ब्रती है वो अपने पती के चरुन में अपराद भी करती है तो पती उसे अवस्यक्ष्यमा कर देता है और कहते हैं क्ष्यमा भी नहीं करेगा तो वह पती ब्रता है और किसके पास जाएगी उसका तो और कोई गती नहीं है पती के सिवा बोलने का मतलब यह है कि पती ब्रतास्त्री सती रमोनिस्त्री अगर पति के चर्वन्यों में कोई अपराद करती है तो पति उसको अवस्यक्षमा कर देता है लेकिन एक सोचने वाली बाद है अगर पत्नी आप अभीचारिनी हो तो पति उसको कभी भी ख्यमा नहीं करता है भरम उसका प्रित्यागी कर देता है भलते ठीक यही बात भगवान श्रीक्रिष्ण के एक निष्ठ अनन्य भक्तों के बाद भी है भगवान श्रीहरी के ब्रजिंद्र नंदन श्रीक्रिष्ण आदे जितने भी स्वरूब है उन्स्वरूब के परती जो निष्ठवान है वह अगर कभी भी अन्य देवी या देवताव का उपसना नहीं करते यहां उनके परति किसी परकार का प्रेम स्वा की कामना के ऑतिरीक्त उनके हिर्दाय में और किसी कामना का स्थान रहता ही नहीं है चलो मालो अगर इस परकार के भग अगर देवि-योग से या आसाद संह के प्रभाब से या आसाद संस्कार बास भगवान स्री हरी के चरवन में किसी परकार का अपराद भी कर बेटता है तो भगवान उसको अवज़ा क्षयमा कर देते है परन्तो जो अन्य देवों का उपासना करता है या भगवान से क्रिष्ण के सवा को छोड़ करके अन्य किसी बस्तु व्यक्ति देव देवियों का कामना हिर्दाय में उसके विद्यमान रहता है तो श्रीहरी बलते उस अभ्यभेषार्णी कि तरह उसको भी परित्याग कर देते हैं बलते भगवान में मन लगाकर उनकी सवा में अगर निजुक्त होता है तो यदि की शीच से कोई अपरात भी होता है तो भगवान उसको किशमा कर देते हैं लेकिन बहुते भगवान के इस परकार भजन साधहन सवा में लगे रहने के बाबजुद भी अगर कोई पराइस तरी के प्रतियासकत होता है व्यविचार करता है तो भगवान उसके अफ्राद को किस्यमा नहीं करते है और उसकी सेवा भी ग्रहन नहीं करते है हाँ, ऐसा हो सकता है, उसके उसे असत संका प्रवलता हो, या दुष्ट संसकार के कारण हो, यदि किसी अनन्य भजन करने बाले व्यक्ति के प्रती उसका आसकती उत्पन्न हो जाता है, तो वही अनन्य भजन करने बाला व्यक्ति ही उसको ये परश्त्रि आसकती से छुड़ा सकता है, और इस प्रकार अगर वो परश्त्रि आसकती से छुट करके, अनुतपता हो करके, पस्चाताप करके, एकांत रुप से भगवान स्रीहरी के चरनों में भावापन्न हो करके, सरनापन्न हो जाता है, तो भगवान स्रीहरी उस पर प्रसन्न हो करके उसको क्ष्यमा कर देते है, इसलिए तो सिमत भगवत किता में भगवान यही बात कहते है, क्षि प्रम भवति धर बात्मा सस्वत सांति निगच्चति कुंति अप्रति जाने ही नमे भक्त प्रनस्यति हरे क्रिश्णा।